श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को जानकारी है कि अभी जो हाल ही में जो कथा चल रही है, श्री बेत्रवती कथा शिव महापुराण जो कथा है वो अभी <clears throat> Vidisha में हो रही है। तो गुरुजी ने शिव प्रदोष के कुछ दो तीन उपाय बताए हैं जो कि आज मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो ज़रा भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। दोस्तों, शिव पुराण कथा में हमेशा बताया है गुरुजी ने कि प्रदोष का दिन जो रहता है वो मास का मतलब महीने का सबसे प्रिय दिन होता है हम भक्तों के लिए और हमारे महादेव के लिए। क्योंकि शिव प्रदोष या प्रदोष, कोई भी प्रदोष हो, कोई भी दिन का प्रदोष हो, उस प्रदोष को जो महादेव हैं वो माता पार्वती के साथ धरती पर आते हैं, अपने भक्तों के इधर मंदिर में स्वयं धरती पर भ्रमण करते हैं। जिसके घर में प्रदोष के दिन, प्रदोष काल में दहलीज पर मुख्य द्वार पर दीपक लगा होता है, उनके घर में वो प्रवेश करते हैं, आशीर्वाद देते हैं, सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। देखिए, गुरुजी ने हमेशा उपाय बताए हैं कि प्रदोष के दिन अगर आप एक समी पत्र, एक बेलपत्र, एक चावल का दाना महादेव के ऊपर चढ़ा देते हैं तो आपकी जैसी भी मनोकामना है, जो भी मनोकामना है, वो शीघ्र अतिशीघ्र पूरी हो जाती है। ठीक है, दूसरा उपाय आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आप कोई भी तकलीफ़ में हैं, कोई भी कष्ट में है, धन लक्ष्मी आपके इधर आती नहीं है, टिकती ही नहीं है, तो प्रदोष के दिन आप एक नियम बना लीजिए कि आपको दो दीपक प्रज्वलित करने हैं। कहाँ पर प्रज्वलित करने हैं वो आप खुद से देख लीजिए। आपको क्या करना है, दो दीपक, चाहे माटी के दीपक हो या फिर आटे के हों, आपको क्या करना है, आपको देखना है अपने घर के नज़दीक कोई बेलपत्र का वृक्ष हो या महादेव का मंदिर हो, वहाँ पर आपको दो दीपक, एक दीपक आप नियम बना लीजिए कि अपनी दहलीज पर लगाना है प्रदोष के दिन, प्रदोष काल में। दूसरा जो दीपक है, अगर महादेव का मंदिर आपके घर के नज़दीक है, आप जा सकते हैं शाम के समय, तो आप एक महादेव के मंदिर में प्रदोष के दिन, प्रदोष काल में लगा दीजिए। मंदिर अगर पास में नहीं है लेकिन बेलपत्र का वृक्ष आपके पास है, नज़दीक है, आप जा सकते हैं, तो आप एक नियम बना लीजिए, बेलपत्र वृक्ष के नीचे वो दीपक प्रज्वलित कीजिए। अब देखिए, यहाँ पर धनलक्ष्मी के लिए बात कर रहे हैं। शिव मंदिर में अगर लगाएंगे तो गोल बाती का लगाइए, और अगर बेलपत्र वृक्ष के नीचे लगा रहे हैं तो लंबी बाती का लगाइए। इस बात का विशेष ध्यान रखना। और जो हम अपने मुख्य द्वार पर, घर के जो मुख्य द्वार पर लगाएंगे वो भी लंबी बाती का ही दीपक प्रज्वलित करेंगे माता लक्ष्मी के लिए।
भगवान शिव और माता पार्वती तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन वो धन संपदा के लिए वो दीपक लगाया जाएगा। ठीक है, ये बात अच्छे से समझ में आ गई ना आप लोगों को। चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की। अब देखिए, धन लक्ष्मी के लिए एक और विशेष उपाय गुरुजी ने बताया है। अगर आपको लग रहा है कि आपके घर में धन संपदा नहीं है, बहुत ज़्यादा कष्ट है, बहुत ज़्यादा कष्ट है, आज खा लिया कल क्या खाएंगे नहीं पता है, तो ये प्यारा सा उपाय कर लीजिए। आपको एक नियम बना लेना है कि कोई भी दिन का प्रदोष हो, आप उस प्रदोष के दिन प्रदोष काल में जब संध्या आरती आपके घर पर होती है तो उस दिन आपको दो बाती का एक दीपक लगाना है, चाहे दीपक माटी का हो या फिर आटे का हो, ठीक है, या स्टील का हो। दो बाती लगानी है, लंबी बाती लगा लीजिए या गोल बाती लगा लीजिए, कैसी भी बाती लगा लीजिए, लेकिन करना क्या है, बाती लगाइएगा। संध्या आरती करने के बाद अपने परिवार के साथ बैठिए, महादेव का स्मरण कीजिए और जो महादेव का शिव स्रोत, दुख दारिद्रम स्रोत जो होता है उसका पाठ करना है। दुख दारिद्रम दहन जो स्रोत का पाठ कर लेता है उसके घर में कभी दरिद्रता नहीं आती है, कभी भी दरिद्रता नहीं आती है। और दरिद्रता अगर है भी तो वो धीरे धीरे समाप्त हो जाती है। तो ये, ये उपाय ज़रूर से करना है। दो बाती का दीपक लगाना है घी का और अपने परिवार के साथ बैठना है और जो दुख दारिद्रम जो स्रोत है शिव स्रोत, उसका उच्चारण करना है। बस सरल उपाय हैं, आप उपाय ये घर पर भी कर सकते हैं, महादेव के मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो हर हर महादेव ज़रूर से लिखें। बाबा आपकी कृपा।